मुरहू में अलग अलग स्थानों में गुरुवार को पानी में डूबने से एक महिला और एक पुरुष की मौत हो गई। पहली घटना खूंटी और पश्चिमी सिंहभूम के सीमा पर बहने वाली फुलझर नदी के समीप की है। मुरहू पुलिस ने नदी से डुडरी गांव की अतवार देवी उम्र लगभग 55 वर्ष का शव बरामद किया, जिसकी मौत नदी में डूबने के कारण हो गई थी। डभा में डूबने से मौत। वहीं दूसरी घटना मुरहू के सोमार बाजार की है, जहां मनरेगा से निर्मित सरकारी डभा में डूबने से मजदूर अनुप मुंडू उर्फ मंगरा की मौत हो गई। मंगरा अपने घर से कपड़े लेकर डभा में नहाने उतरा और पैर फिसलने के कारण वह डभा में गिर गया। मुरहू मुखिया ज्योति ढोडराया ने मुरहू पंचायत के दो लोगों के निधन पर शोक प्रकट करते हुए उचित मुआवजे की मांग की है। उन्होंने कहा, अनुप पेशे से दैनिक मजदूर था और उसके दो अबोध बच्चे भी हैं। उसके निधन के बाद परिवार की हालत खस्ताहाल हो गई है। प्रशासन उसके निधन पर परिवार को मदद प्रदान करे।
खूंटी जिले की सभी खबरों के लिए हमसे जुड़े। Please like, share and subscribe our channel.